हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर और आप देख रहे हैं स्टडी चैनल। केंद्रीय विद्यालय संगठन यानी KVS से दोस्तों आ गई है भर्ती TGT, PGT, PRT और योगा टीचर्स की। बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे इस भर्ती के बारे में कि क्या डिटेल है, क्या एलिजिबिलिटी है, आवेदन कैसे करना है, कहाँ से करना है। सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दोस्तों देने वाला हूँ, वो भी बिल्कुल ऑफिशियल, तो लास्ट तक बने रहिएगा। तो बच्चों, पढ़ाई में डाउट आते हैं तो घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। बस आपको क्वेश्चन की फ़ोटो खींचना है, क्रॉप करना है और बस 5 सेकंड में आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो आप पूछो अनलिमिटेड सवाल कभी भी और कहीं भी, चाहे आपका सवाल छठी से लेकर 12वीं तक के हों, IIT JEE NEET का हो या CBSE board, UP board, Rajasthan या किसी अन्य स्टेट बोर्ड का हो। साथ ही साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी और साइंस के सभी सवालों के जवाब यहाँ पर मिल जाएंगे। और यहाँ पर 9वीं से 12वीं और IIT JEE NEET की ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं और लगभग सभी स्टेट के जो टॉपर हैं यहीं से पढ़ाई कर रहे हैं। तो इंस्टॉल कर लीजिए Doubtnut app, link description box में दिया गया है। तो दोस्तों, कोई भी भर्ती हो, स्पेशल शिक्षक भर्तियां, आपको सभी अपडेट्स दी जाती हैं। और आज हम लोग बात करने वाले हैं KVS की इस भर्ती के बारे में। आपको आना है इस वेबसाइट पर, मैं आपको सभी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां पर क्लिक करके डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। साथ ही साथ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर नोटिफिकेशन वगैरह, फॉर्म भरने का जो डायरेक्ट लिंक है वो भी मैं शेयर कर दूंगा, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पर आना है और सिंपली अनाउंसमेंट वाले सेक्शन पर व्यू ऑल पर क्लिक कर देना है। जो भी नोटिसें होती हैं सब कुछ यहाँ पर शो हो जाती हैं। और आप यहाँ पर देखेंगे प्रेजेंट टाइम में 5वें नंबर पर eligibility criteria for various post of teachers coaches in Kendriya Vidyalaya, ये आपको देखने को मिलेगा। अगर आप ये वीडियो लेट से देखेंगे, कुछ और भी नोटिस आएंगी तो ये और नीचे चला जाएगा। चलिए मैं इस नोटिस को डाउनलोड करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर 104 KB की फाइल है, 29 जनवरी को ये नोटिस ऑफिशियल वेबसाइट पर डाली गई थी, तो मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गया है, ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा, ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। Telegram channel link description box में और पिन कमेंट में दिया गया है। सबसे पहले हमें बताया गया है PGT post के लिए। PGT के लिए यहाँ पर भर्ती दोस्तों आई हुई है। PGT में कौन कौन से विषय हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे हिंदी है, इंग्लिश है, मैथ्स है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस, इतने विषयों की भर्ती है। क्या योग्यता है, क्योंकि योग्यता काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है PGT के लिए, तो PG चाहिए ही चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन। तो आपका संबंधित विषय में PG होना चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन। साथ ही साथ ये भी बताया गया है कि मास्टर्स डिग्री में 50% एटलीस्ट नंबर हो और जो विषय हैं उसमें आपका PG हो। PGT English के लिए इंग्लिश में PG हो, हिंदी के लिए या तो हिंदी में हो या फिर संस्कृत से है तो वहाँ पर हिंदी एक सब्जेक्ट होना चाहिए। इसी के साथ साथ मैथ्स के लिए आपका मैथमेटिक्स में PG हो या अप्लाइड मैथमेटिक्स में, इसी तरह से आप देख सकते हैं सारी चीज़ें यहाँ पर डिटेल में दी गई हैं। पीजीटी फिजिक्स के लिए बहुत सारे ऑप्शन है, फिजिक्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, अप्लाइड फिजिक्स है, न्यूक्लियर फिजिक्स है, यानी फिजिक्स से ही रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं। पीजीटी बायोलॉजी में बायोलॉजी, जूलॉजी, लाइफ साइंस, ये सारी चीज़ें अगर आपके पास हैं पीजी में तो चल जाएगा। साथ ही साथ बीएड यहाँ पर लगेगा। उत्तर प्रदेश के पीजीटी में बीएड नहीं लगता है, लेकिन केवीएस में बीएड मांगा जाता है, तो सेकंड एलिजिबिलिटी यहाँ पर बीएड है। पीजी संबंधित विषय में उसी के साथ साथ बीएड। और तीसरा है proficiency in teaching in Hindi and English media, तो आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ाने में बिल्कुल कंफर्टेबल हों, तो ये चीज़ें दी गई हैं। बात कर लेते हैं टीजीटी के लिए। तो टीजीटी में क्या है कि आपका बैचलर्स में 50% होना चाहिए और देख लीजिए किन किन विषयों की भर्ती है टीजीटी में। तो टीजीटी इंग्लिश है, हिंदी है, एसएसटी है, साइंस है, संस्कृत है और मैथ्स है। एलिजिबिलिटी बिल्कुल क्लियर दिया गया है। टीजीटी इंग्लिश में English as a subject in all the 3 year, English आपका ग्रेजुएशन के तीनों साल में होना चाहिए। ये नहीं कि 2 साल तक आपने पढ़कर छोड़ दिया तो आप एलिजिबल रहेंगे, ऐसा नहीं है। हिंदी में भी सेम है, तीनों साल आपकी हिंदी होनी चाहिए। एसएसटी का भी आप देख लीजिए। इसी तरह से साइंस है, टीजीटी संस्कृत है, ये भी संस्कृत तीनों साल मांगा गया है, और टीजीटी मैथ्स है। तो आप भी ये नोटिफिकेशन एक बार डाउनलोड करके आराम से चीज़ों को पढ़ लीजिएगा और यदि आप एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो आप इसके लिए आवेदन भी कर लीजिएगा। पीआरटी के लिए, प्राइमरी के लिए बात करें तो senior secondary school with 50% marks, तो 12वीं में 50% नंबर, और आपके पास होना चाहिए diploma of certificate in basic teacher training, duration not less than 2 years। तो आपके पास होना चाहिए डिप्लोमा कोर्स, यानी कि डीएलएड या बीटीसी या फिर बीएलएड भी है, लेकिन कम से कम वो 2 साल का होना चाहिए और सीटेट पेपर 1 आप पास होने चाहिए। साथ ही साथ हिंदी और इंग्लिश में आप पढ़ाने में कंफर्टेबल हों। एक डिज़ायरेबल यहाँ पर एलिजिबिलिटी मांगी गई है कि कंप्यूटर का ज्ञान अगर आपके पास है तो ये और भी अच्छा होगा। साथ ही साथ यहाँ पर स्टाफ नर्स की भी भर्ती है, medical doctor, guidance counsellor, computer instructor, classic dance, Bharatanatyam, instrumental music, sports, yoga teacher. तो इतनी यहाँ पर वैकेंसीज आई हुई हैं। यहाँ पर सीटेट के बारे में बताया गया है कि अगर सीटेट आपके पास नहीं है और दूसरी जो एलिजिबिलिटी है यदि आप उसे फुलफ़िल करते हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन सिलेक्शन में प्रेफरेंस पहले उनको दिया जाएगा जो सीटेट पास हैं। यदि सीटेट पास कैंडिडेट नहीं मिले तो फिर बिना सीटेट वालों को भी रखा जा सकता है, यानी कि सीटेट एकदम कंपलसरी नहीं है, लेकिन पहले सीटेट को ही प्रेफरेंस दिया जाएगा। चलिए मैं आपको ये भी बता दूं कि आवेदन आप कैसे करेंगे। तो ये थी दोस्तों वैकेंसी के बारे में सारी डिटेल। मैं आपको बता दूं आवेदन कैसे करना है और वेबसाइट आप देख लीजिए, वेबसाइट आपके सामने है। ये दोस्तों जो भर्ती है ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर आई हुई है चंडीगढ़ KVS में, लेकिन सैलरी दोस्तों इसमें आपको पूरी मिलेगी जो परमानेंट टीचर्स को मिलती है। तो यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इसके लिए आवेदन जरूर करिएगा।
और बहुत सारे स्टूडेंट लगातार इसके बारे में पूछ रहे थे, मैंने आपको यहाँ पर जानकारी दे दी है। अनाउंसमेंट वाले में आपको फिर से आना है, व्यू ऑल पर क्लिक करना है और फॉर्म भरने के लिए आप यहाँ पर देखेंगे थर्ड पॉइंट पर दिया गया है apply online for contractual post 2022-23। यहीं से आपको फॉर्म भरना है। इसी के सामने डिटेल्स का जो सेक्शन है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से दोस्तों एक फॉर्म खुलेगा आपके सामने जो कि गूगल फॉर्म के रूप में होगा और आप इसी की सहायता से अपना फॉर्म भर पाएंगे। यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी डालना है, फिर किस पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं, TGT, PGT, PRT सभी पोस्ट यहाँ पर आ जाएंगे। उसके बाद आगे नेक्स्ट करिएगा और इस फॉर्म को आप पूरा भर लीजिएगा। और यदि आप फॉर्म डाउनलोड करके देखना चाहते हैं क्या क्या चीज़ें हैं तो भी आप यहाँ पर देख पाएंगे। कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर्स के लिए जो फॉर्म है तो इस तरह का फॉर्म डाउनलोड होगा। इसमें आप देख सकते हैं क्या क्या डिटेल्स आपको फिल करनी है, सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं, आपको पूरी चीज़ें इसमें भरनी है। तो ये सिर्फ आपको देखने के लिए है, बाकी गूगल फॉर्म जो मैंने आपको बताया वहीं पर क्लिक करके आप अपने फॉर्म को सबमिट कर दीजिएगा। तो ये था दोस्तों कंप्लीट जानकारी इस भर्ती के बारे में। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए दोस्तों, ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.